Thank you. Okay student, Esters हमारा टॉपिक है आज nomenclature में, चैप्टर नंबर 9 का ये लास्ट टॉपिक है। Esters का general formula C N H two N O two. Condense करके अगर मैं इसका जनरल फार्मूला बनाऊं इस फैमिली का, तो ये क्या बनेगा, C N H two N O two. Okay, ये इसका जनरल फार्मूला हो गया। और Esters को रिप्रेजेंट करते हैं हम इस फॉर्मेट के ऊपर, R C double O R. Ester represent कैसे करते हैं, R C double O R. इसमें बेटा इसके स्ट्रक्चर को जरा गौर से समझना है कि स्ट्रक्चर कैसा है, इसको समझा तो nomenclature आपके लिए आसान रहेगा। इसके स्ट्रक्चर पे जरा गौर करना है, ठीक है। स्ट्रक्चर कैसा है इसका, देखिए मैं ड्रॉ करता हूँ। हम इसको ओपन कर देते हैं। ये सी डबल ओ जो है ना, डबल ओ दोनों ऑक्सीजन ये चेन के अंदर नहीं है। एक कार्बोनाइल की फॉर्मेट है सी ओ कार्बोनाइल, और दूसरा ऑक्सीजन जो है वो कार्बन से लिंक्ड है, और इसने इस अल्काइल को सेपरेट कर दिया। अब मेरी बात जरा गौर से सुने और समझें उसको कि इसके अंदर एक अल्काइल जो ऑक्सीजन से अटैच्ड है, ये कभी भी पेरेंट चेन नहीं होगी, चाहे इसमें जितने ज्यादा कार्बन के एटम हो। कलर का डिफरेंस इसलिए रखा है ताकि आपको ये इजीली समझ में आए। मैं इसका, अ, स्क्रीनशॉट आपको भेज दूंगा, ठीक है, व्हाट्सएप कर दूंगा कि बाद में अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो आपको याद रहे कि हमने क्या समझा था। Esters की रिप्रेजेंटेशन है, हमें देखना है कि हमारा कंपाउंड अगर ईस्टर है तो एक अल्काइल ग्रुप जो है, अल्काइल, वो ऑक्सीजन से अटैच्ड होगा, ऑक्सीजन से। ये हमेशा अल्काइल ही पढ़ा जाएगा। और एक आर जो है वो कार्बोनाइल के कार्बन से अटैच्ड है। मैं इसको जो मार्क करता हूँ, ये देखिए, इसमें मैं थोड़ा सा रिटर्न कर दूं। ये पेरेंट चेन का कार्बन ये है, ये कार्बन है, इसका कार्बन नंबर 1, ये कौन है, कार्बन नंबर 1। अब मुझे बताओ इस कार्बन का लिंक जो है वो इस आर के साथ तो है, इस आर में जो कार्बन है तो ये पार्ट ऑफ द चेन बनेगा, लेकिन ये कार्बन इस आर के साथ कैटिनेट नहीं है, बीच में ऑक्सीजन आ गई है। तो ये वाला जो आर ग्रीन कलर में नजर आ रहा है ना, ये कभी भी पेरेंट चेन नहीं होगी। आपकी पेरेंट चेन जो है वो स्टार्ट होती है ईस्टर के कार्बोनाइल कार्बन से, और उससे जो कार्बन कैटिनेट है वो चेन का पार्ट बनना शुरू हो जाएगा।
पहले ये बात समझ लीजिए कि ईस्टर के इस जनरल फार्मूले में दो आर नजर आ रहे हैं। जो आर कार्बोनाइल से अटैच्ड है, it may be hydrogen also, ये हाइड्रोजन हो सकती है। इस ईस्टर का पहला अगर आपको यूनिट बनाना है तो आप इस आर की जगह, ब्लू आर की जगह एच लेंगे। लेकिन जो ग्रीन कलर का आर है ना बेटा, वो देखो वो एच नहीं हो सकता। अगर इसको एच कर दिया ना तो फिर ये ईस्टर नहीं रहेगा, ये कार्बोक्सिलिक एसिड बन जाएगा। आर सी डबल ओ, ये ग्रीन कलर का आर अगर एच हो जाए तो इसलिए ये वाला ग्रीन कलर का आर जो मैंने लिखा हुआ है, इस, ये कभी भी हाइड्रोजन का एटम नहीं हो सकता है, ये हमेशा अल्काइल ही होगा। ईस्टर में कार्बोनाइल के साथ अटैच जो आर है ये हमेशा पेरेंट चेन बनेगी और पेरेंट चेन के नेम को हम जनरल फॉर्मेट दें अल्कानोएट। इस पेरेंट चेन में एक ही कार्बन है तो मीथानोएट हो जाएगा। अगर ये दो कार्बन है तो ईथानोएट की चेन हो जाएगी। तीन कार्बन है प्रोपानोएट, ब्यूटानोएट, पेंटानोएट। तो ये वाला हिस्सा जो है ये पेरेंट चेन का पार्ट बनेगा हमेशा। और जो ग्रीन कलर का आर मैंने मार्क किया ये हमेशा अल्काइल पढ़ा जाएगा। क्या पढ़ा जाएगा? अल्काइल। इस वाली बात को जरा गौर से सुनना है, हम इसको रिकॉर्डिंग पे लगाएँगे, दोबारा स्ट्रक्चर को देखते रहिएगा, कोई भी स्ट्रक्चर है उसको गौर कीजिएगा कि क्या बात कर रहे हैं हम। ईस्टर की nomenclature जो है आसान रहेगी कि अगर आप ये डिफरेंस समझते हैं कि ये हमेशा अल्काइल होगा और ये हमेशा प्रीफिक्स में होगा। ये इस आर की बात कर रहा हूँ, ये हमेशा क्या होगा, जब भी नाम लिखा जाएगा तो पहला आप अल्काइल का नाम देंगे। अल्काइल के नाम आपको याद है, ये methyl, ethyl, propyl, isopropyl, isobutyl, tertiary butyl जो भी लगा हुआ है, इसका नाम सबसे पहले आएगा और उसके बाद पेरेंट चेन का नेम आएगा अल्कानोएट। तो अगर मैं इसका आईयूपैक नेम फैमिली का बनाऊं तो इसकी फैमिली का आईयूपैक नेम जो है इस फॉर्मेट पे होगा जिसको फॉलो करना है आपको। क्या आईयूपैक नेम बनेगा? अल्काइल अल्कानोएट। इस आईयूपैक नेम में अल्काइल कहाँ पे मौजूद है? ईस्टर में वो अल्काइल जो ऑक्सीजन से बॉन्डेड है वो अल्काइल का नाम आएगा। और कार्बोनाइल के कार्बन से जितने कार्बन अटैच्ड है, अगर ये कार्बोनाइल कार्बन सिंगल है तो अल्कानोएट में ये मीथानोएट पढ़ा जाएगा, अल्कानोएट में ये मीथानोएट पढ़ा जाएगा। अब मैं इसको ड्रॉ, मैं एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करता हूँ, जैसे फर्ज करें, देखें H C O O C H three, ठीक है ना। मेरे पास आज पेन नहीं है, मैं अपने फिंगर से ड्रॉ किया इसको। ओके, देखिएगा कि ये देखें, ये अल्काइल जो है ना, ये अल्काइल ऑक्सीजन से अटैच्ड है यहाँ पे, ऑक्सीजन से, तो इसका नाम क्या है? मिथाइल। और ये हमारी पेरेंट चेन बन रही है। अब पेरेंट चेन में सिर्फ एक ही कार्बन है, ये डोर खोल दीजिए जरा, क्योंकि नेट थोड़ा सा अनस्टेबल अभी मेरे पास मैसेज आया है। खोल के रखें इसको, ठीक है। ओके, अब इसका नाम क्या होगा? इस फॉर्मूले को देखिए बेटा, ये सी एच थ्री जो है इसका नाम क्या है? मिथाइल। तो पहले हम मिथाइल लिखेंगे, मिथाइल। और जो पेरेंट चेन है वो क्या है? एक कार्बन की है, तो उसका नाम क्या होगा? मीथानोएट, मीथानोएट। ये ऊपर जो फॉर्मेट दिया हुआ देखो बेटा, मैंने इसको फॉलो किया है, अल्काइल अल्कानोएट। तो ईस्टर में अल्काइल कौन सा? ये अल्काइल होगा हमेशा, और पेरेंट चेन कार्बन से चेन स्टार्ट होती है। देखता हूँ मैं जरा। हम्म? नहीं, मैं, नहीं, मेरे पे नहीं, नहीं चलेगा। वो मैंने फिंगर से लिख लिया था, उसको हो गया था वैसे तो। ओके ओके, तो ईस्टर के फॉर्मूला को समझना है। ईस्टर का कंडेंस फार्मूला ये दिया हुआ है, यहां से ये चेन बनती है, ये कार्बन नंबर वन है। अगर ये आर एच होगा तो एक ही कार्बन होगा, अगर ये आर सी एच थ्री होगा तो ये दो कार्बन हो जाएंगे, तीन कार्बन, चार कार्बन, यहां चेन बन रही है। और इसका नाम क्या है? अल्काइल नेम है। इस अल्काइल और इस चेन को नाम कैसे लिखते हैं हम? आईयूपीएसी नेम में अल्काइल अल्कानोएट लिखते हैं। अब मिसाल लीजिएगा, एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं। मैंने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ कर दिया, यहाँ कलरफुल किया है ताकि आपको इजीली समझ में आ रहा हो कि इसका आईयूपीएसी नेम कैसा होगा। कलरफुल किया है, लेकिन एग्जाम में कलरफुल तो नहीं होगा। नहीं, अल्काइल बेटा राइट और लेफ्ट की बात नहीं करेंगे। अल्काइल को समझना है कि वो का ईस्टर के ऑक्सीजन से अटैच्ड होगा, ऑक्सीजन से ये पहचान करनी है कि ऑक्सीजन से अटैच्ड होगा। मैं ये मार्क करता हूं, ये, ये अल्काइल है जो ऑक्सीजन से अटैच्ड होगा, चाहे वो लेफ्ट पे हो या राइट पे हो। मतलब ये अगर मैंने इसको रिवर्स करके लिख दिया तो आपने कंफ्यूज नहीं होना। देखो मैं लिखता हूं इसको मिसाल तौर पे, ये मैं ये लिख रहा हूं, आप इस स्ट्रक्चर को देखिएगा जरा, H three C O O C H. अब ये गौर करने के स्ट्रक्चर क्या दिया हुआ है, ये मैंने रिवर्स फॉर्मेट में लिखा हुआ है। ये ईस्टर है, ठीक है, ये अल्काइल ऑक्सीजन से अटैच्ड है, इसका नाम है मिथाइल। ये एक कार्बन की चेन है, इसका नाम है मीथानोएट। तो लेफ्ट राइट की पहचान मत कीजिएगा, ये बात समझना है कि अल्काइल जो है वो कहाँ अटैच्ड है। ईस्टर के ऑक्सीजन से अटैच्ड है, या ईस्टर के कार्बोनाइल से अटैच्ड है। इसको यूँ याद रखना है, ठीक है। अब ये स्ट्रक्चर मैंने दिया है बेटा, देखें। कलरफुल कर दिया तो आपके लिए बहुत इजी हो गया। अगर कलरफुल ज़ाहिर आपके पास तो एग्ज़ाम में नहीं आता है, आप इस बात को समझेंगे, गौर करेंगे क्या है। ये पूरा एक अल्काइल लगा हुआ है जो ऑक्सीजन से अटैच्ड है ईस्टर की। तो इस, इसका नाम बताना है। बेटा बताओ इसका नाम क्या है? स्टूडेंट्स बताइए इसका नाम क्या है? इसका अल्काइल नेम होगा, मुझे बताएँ इसका क्या नाम है इस अल्काइल का? नहीं बेटा, पूरा सही नाम बताना है। ब्यूटाइल विच ब्यूटाइल कुछ लोगों ने बिल्कुल सही आंसर रिप्लाई किया है। आइसोब्यूटाइल ठीक है? आइसोब्यूटाइल नो ब्यूटेन नहीं है। आइसोब्यूटाइल यस क्या नाम है इसका? गुड आइसोब्यूटाइल सही, बिल्कुल। आइसोब्यूटाइल इसका नाम है। नहीं जो है पूरा नाम अभी नहीं बताया। देखिए, मेरी बात सुने इसका नाम क्या है? आइसोब्यूटाइल तो जब मैं नाम लिखूँगा तो पहले अल्काइल का नाम लिख दूँगा। क्या नाम है? आइसोब्यूटाइल मैंने इतना पार्ट, इसका नेम तो मैंने कर दिया आईयूपैक अब पेरेंट चेन देखूँगा, वो एक कार्बन की नहीं है, कितने कार्बन की है? थ्री कार्बन की है। वन, टू एंड थ्री। ये पेरेंट चेन थ्री कार्बन की है। तो अब अल्कानोएट में अल्केन की चेन है, तीन कार्बन की, प्रोपेन के सुफिक्स में वेट ऐड कर दें, प्रोपेन में। तो इसका आईयूपैक नेम क्या बन गया? देखिए, isobutyl propanoate. Done, iso isobutyl propanoate. मैं मार्किंग इस पर रब कर देता हूँ ताकि आप उसको देखिए कि क्या हमने नाम दिया इसको। ये ईस्टर था। ईस्टर में एक अल्काइल जो ऑक्सीजन अटैच्ड है, पहले उसकी नेमिंग होती है, उसके बाद कार्बोनाइल वाले कार्बन से जितने कार्बन अटैच्ड होंगे फिर उनकी नेमिंग होगी, वो पेरेंट चेन बनेगी। तो ये आईयूपैक नेम ऑफ़ ईस्टर का जनरल फॉर्मेट है, इसको हमें फॉलो करना होता है, ठीक है। ओके, अब बेटा मैंने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है, इसकी नेमिंग आप खुद करें कि क्या नाम होगा इसका। कलरफुल होने से जरा इजी हो गया आपके लिए, लेकिन बहरहाल चलें करें इसको, क्या नाम होगा इसका। इस ईस्टर में जो अल्काइल मौजूद है उसका नाम पहले आएगा, यस गुड। इसमें जो अल्काइल मौजूद है पहले उसका नाम आएगा, यस गुड, यस गुड। मैं इसका आंसर शो करता हूँ, क्या नाम है इसका? मिथाइल ब्यूटानोएट। क्या नाम है? मिथाइल ब्यूटानोएट, यस गुड। अब मैं एक और स्ट्रक्चर शो करता हूँ। यस बेटा बताएँ इसका नाम क्या होगा?
यस गुड क्या नाम है इसका? मिथाइल मीथानोएट यस क्या नाम है इसका? मिथाइल मीथानोएट अब बेटा एक और कर करें आप उसको सॉल्व कर लें। यस अब मैंने एक और स्ट्रक्चर ड्रॉ कर दिया इसका नेम कर लें, क्या होगा? तो यूँ हमारा ईस्टर मुकम्मल हो गया। यस इसको देखें, इसका नाम क्या होगा? सेकेंडरी ब्यूटाइल रॉन्ग बेटा सेकेंडरी ब्यूटाइल नहीं होगा टर्शरी ब्यूटाइल मीथानोएट यस क्या नेम होगा इसका? टर्शरी ब्यूटाइल मीथानोएट अगर कोई लिखता है नियो ब्यूटाइल मीथानोएट ये भी सही होगा। इस अल्काइल को अल्काइल ही लिखा जाएगा। It is also neo butyl और ये टर्शरी ब्यूटाइल भी है। तो इसका नाम क्या होगा? टर्शरी ब्यूटाइल मीथानोएट पेपर में कैसे करेंगे वो? बेटा आपको समझाया तो है। पेपर में कैसे करेंगे? कैसे समझाया आपको? कलर से नहीं समझाया मैंने कहा कलर पहचानना ये तो मैं पढ़ा है नहीं मैंने आपको। आपने क्या सुना था? मैंने क्या बताया था कि कलर की पहचान करनी है कि ग्रीन कलर का नज़र आएगा तो वो अल्काइल होगा और ब्लू कलर में नज़र आएगा वो अल्कानोएट होगा। नो, मैंने ये नहीं कहा। स्टार्ट में हमने ये बात की है, स्टार्ट में ना, टेक्नोलॉजी और ये जो क्या नाम है, ऑनलाइन लर्निंग जो है, इसने चीज़ों को आसान और अट्रैक्टिव कर दिया है, इसलिए हमने इसको यूज़ किया। हमने इसको नहीं पढ़ा ऐसा, हमने इसको यूँ पढ़ा है कि अल्काइल जो फंक्शनल ग्रुप के ऑक्सीजन से अटैच्ड है, ऑक्सीजन से, ये पहचान यहाँ लिखी हुई है, इसको जरा गौर से देखो कि इसमें क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है। अल्काइल कौन होगा, ये लिखा हुआ है इसमें कि वो ग्रुप अल्काइल का जो ऑक्सीजन से अटैच्ड होगा, चाहे लेफ़्ट राइट कहीं पे भी ऑक्सीजन से अटैच्ड हो, इसको हमेशा अल्काइल कहेंगे। और जो कार्बोनाइल से अटैच्ड होगा वो अल्कानोएट कहलाएगा। ये पहचान बताइए मैंने।
ये पहचान बताइए मैंने आपको। यहाँ भी आप देख लीजिए कि अल्काइल जो कार्बन से अटैच्ड है कार्बोनाइल के, वो पेरेंट चेन बनेगी, और जो ऑक्सीजन से अटैच्ड है उसको अल्काइल कहेंगे हम। अब इस स्ट्रक्चर में देख लीजिए कि अल्काइल कहाँ पे मौजूद है, ये सी डबल ओ नजर आ रहा है, सी ओ टू नजर आ रहा है। इसमें ऑक्सीजन से अटैच वाला ये ग्रुप है, ये कार्बन से अटैच नहीं है, ये ऑक्सीजन से अटैच्ड है, इसलिए इस पूरे यूनिट का नाम क्या है, टर्शियरी ब्यूटाइल। और ये एक कार्बन की चेन रह गई तो उसका नाम क्या होगा, मीथानोएट। डन। अब कॉमन नेम के लिए जरा इस बात को जरा समझें कि ये कॉमन नेम कैसा होता है। कॉमन नेम, कॉमन नेम अगर एक कार्बन की चेन है उसको फॉर्मेट कहेंगे, एक कार्बन। अब इसका आईयूपैक नेम क्या है देख लीजिए, अब यहाँ कलर नजर नहीं आ रहा ना, तो ये मिथाइल जो ऑक्सीजन अटैच्ड है इसका नाम क्या है, मिथाइल। एक कार्बन की चेन का नाम क्या होगा, मीथानोएट। अगेन मिथाइल, दो कार्बन की चेन होगी कार्बोनाइल पे तो क्या हो गया, इथानोएट। फिर अगेन हमने मिथाइल कॉमन रख के हमने चेन के नाम बनाए हैं, तीन कार्बन होंगे तो नाम क्या होगा, प्रोपानोएट। अब ये जो अल्काइल, यहाँ सब में मैंने मिथाइल रखा हुआ है, ये इथाइल, प्रोपाइल, ब्यूटाइल जो भी लगा होगा, हम कैसे पहचानेंगे कि ये ऑक्सीजन से अटैच होगा ईस्टर में, ऑक्सीजन से, और कार्बोनाइल से जो अटैच होगा वो पेरेंट चेन बनेगी, including carbonyl carbon, including carbonyl carbon. ये कार्बन नंबर वन है, ये कार्बन नंबर टू है, ये कार्बन नंबर थ्री है और ये कार्बन नंबर फोर है। तो नाम क्या बन गया, मिथाइल इसको कह रहे हैं, और इस पूरी चेन को नाम क्या दे रहे हैं, ब्यूटानोएट। इस methyl butanoate IUPAC name. Common name जो है अल्डिहाइड, कार्बोक्सिलिक एसिड, ईस्टर्स के सेम होते हैं। अल्डिहाइड होता है फॉर्मल्डिहाइड, तो ईस्टर क्या होगा, फॉर्मेट होगा। इसी तरह एसिटिक एसिड, तो ये एसीटेट होगा, प्रोपायोनेट, ब्यूटायरेट, वैलेरेट। तो कॉमन नेम के लिए आपको स्टेम नेम याद रखने पड़ेंगे। इन अल्काइल का नाम तो अल्काइल नेम यूज करेंगे, और पेरेंट चेन ए कार्बन को क्या कहेंगे, कॉमन नेम के अंदर फॉर्मेट कहेंगे। टू कार्बन की चेन को क्या कहेंगे हम, एसीटेट, और एसीटेट का आईयूपैक नेम क्या होगा, इथानोएट होगा। तो ये मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगा, तो उसको देख लीजिएगा। एनी how, अब आ जाइए असाइनमेंट के अंदर। तो यहाँ कोई कलर स्कीम नहीं है, अब हम इसको इजीली करते हैं, देखते हैं। ये हमें एक ना, एक नाम दिया हुआ है, इसका हमें स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। आइसोप्रोपाइल ब्यूटानोएट को ड्रॉ करना है। आप ट्राई करें, मैं फिर इसका स्ट्रक्चर बना के दिखाता हूँ, आप उसको चेक कर लीजिएगा। ड्रॉ करें, मैं आपको वन मिनट का टाइम दे रहा हूँ जिसमें आप ड्रॉ कर लेंगे इसको।
ये ड्रॉ कर लें, एक मिनट का टाइम आपके पास है, इसमें आप ड्रॉ करें, फिर मैं इसको, इसका स्ट्रक्चर आपसे शेयर करता हूँ। रिलेशन इंशाल्लाह हम थ्योरी में पढ़ेंगे क्या रिलेशन है। ईस्टर्स जो है, ईस्टर्स, ईस्टर जो है वो बनता कैसे है? जब अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड रिएक्शन करते हैं। एल्डिहाइड, हम थ्योरी नहीं पढ़ रहे ना अभी, nomenclature पढ़ रहे हैं। एल्डिहाइड जब ऑक्सीडाइज होता है तो कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड का जब अल्कोहल से हाइड्रोलाइसिस होती है तो ईस्टर बनता है। केसी का न्यूमेरिकल अगर आपको याद हो, केसी का न्यूमेरिकल में एक हमने केसी का न्यूमेरिकल पढ़ा हुआ है, यूँ मैं इसकी इक्वेशन लिख कर बताता हूँ कि ethyl alcohol C two H five O H का रिएक्शन करते हैं हम एसिटिक एसिड के साथ। क्या प्रोडक्ट क्या बनता है, या मैं नीचे लिखता हूँ क्या प्रोडक्ट बनता है, इथाइल एसीटेट बनता है, C H three C double O C two H five, first में पढ़ा हुआ है आपने, क्या बना साथ में, वाटर। क्या नाम है इसका, एसिटिक एसिड। इससे बने वाला ईस्टर का नाम क्या हो गया, इथाइल, इथाइल इसको कहते हैं। और इसको क्या नाम देंगे, एसीटेट, एसीटेट कॉमन नेम लिखा है इसका। और आईयूपैक नेम आज क्या समझा इसका हमने, क्या नाम होगा, इथाइल, इथाइल। दो कार्बन की चेन है एसीटेट के अंदर, तो नाम क्या होगा, इथानोएट। हमने फर्स्ट ईयर में इथाइल एसीटेट का वर्ड पढ़ा हुआ है, इसका नाम भी हमने पढ़ा हुआ है। डन, ओके। आपने ये स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, आइसोप्रोपाइल ब्यूटानोएट, आइए इसको ड्रॉ करते हैं, आइसोप्रोपाइल ब्यूटानोएट। तो पेरेंट चेन जो है, पेरेंट चेन, इसमें जो पेरेंट चेन है, अ, वो कितने कार्बन्स की है, फोर कार्बन्स की है। C double bond O O is an ester group. इसके पास आइसोप्रोपाइल ऑक्सीजन से अटैच करेंगे, isopropyl C H, C H three and C H three is an isopropyl. आज मेरे पास पेन नहीं है इसलिए मैं अपनी फिंगर से ड्रॉ कर रहा हूँ टच पैड पे, तो बहरहाल ड्राइंग समझ में आ रही होगी आपको। ये आइसोप्रोपाइल ड्रॉ हो गया, butanoate including carbonyl carbon number one. अब तीन कार्बन और करते हैं, पहला क्या होगा सी एच टू, फिर क्या होगा सी एच टू, फिर क्या होगा सी एच थ्री। ये स्ट्रक्चर ड्रॉ किया होगा आपने आइसोप्रोपाइल ब्यूटानोएट का।
डन, यस रिप्लाई करें, यस रिप्लाई करें, डन, ओके ओके। अब ये जो लास्ट है ना, इसको ड्रॉ कर लो, बाकी तो फिर आपका होमवर्क हो जाएगा, ठीक है। इसका बेटा होमवर्क करके आइएगा, मतलब ये इसको देख के आइएगा, डिस्कस करके आइएगा। अगर आपसे कंफ्यूजन है ना तो कल फिजिकल मौजूद होंगे ना इंशाल्लाह, फिर वहाँ डिस्कस कर लीजिएगा मुझसे। कोई अगर सवाल होगा क्लास के बाद कल मुझसे डिस्कस कर लीजिएगा। ओके, आइसोब्यूटाइल फॉर्मेट को ड्रॉ करो, कैसा होगा? लास्ट जो नेम लिखा हुआ ना आइसोब्यूटाइल फॉर्मेट, इस लास्ट वाले का स्ट्रक्चर ड्रॉ करें कैसा होगा? आइसोब्यूटाइल फॉर्मेट, इसको एक मिनट का टाइम देते हैं हम आपको, तो आप इसे ड्रॉ कर लें। हाँ बेटा कोई मसला नहीं है, आप डबल, अ, बॉन्ड शो ना करें, कोई मसला नहीं है। डन, ओके। अब मैं इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रहा हूँ, जिन्हें ड्रॉ कर लिया वो जरा देख लीजिए। फॉर्मेट बता रहा है, फॉर्मेट के पेरेंट चेन एक कार्बन की है, फॉर्मेट एक कार्बन का ईस्टर है और उस ईस्टर में आइसोब्यूटाइल लगा हुआ है। देखिए यूँ लिखूँगा मैं इसको, अब मैं डाई ड्रॉ करता हूँ, H C O O C H two C H C H three and C H three. ये है आइसोब्यूटाइल जो ऑक्सीजन से अटैच्ड है। फॉर्मेट का मतलब है कि एक कार्बन की चेन है, फॉर्मेट का मतलब है एक कार्बन की चेन है। ये इसका स्ट्रक्चर होगा आइसोब्यूटाइल फॉर्मेट। अब इसमें, इसमें कोई सवाल है, सवाल कर लीजिए। नहीं, फॉर्मेट की जगह बेटा सी एच थ्री नहीं होगा, फॉर्मेट ये है, फॉर्मेट एक कार्बन, एक कार्बन फॉर्मेट है। अगर यहाँ सी के साथ सी एच लगा दिया तो दो कार्बन हो जाएँगे, एसीटेट हो जाएगा वो, एसीटेट। ये फॉर्मेट है और ये पूरा आइसोब्यूटाइल लगा हुआ है हमने यहाँ पे, इसका नाम है आइसोब्यूटाइल फॉर्मेट।
कॉपी करें, देख लीजिए इसको। ओके, अब यहाँ पे स्ट्रक्चर दिए हुए और आईयूपैक नेम करने हैं। ये लास्ट में हमें फोर दिए हुए हैं, 21, 22, 23 और 24। इन फोर के आईयूपैक नेम लिखिए और मैं आपको टाइम दे रहा हूं थ्री मिनट्स का। थ्री मिनट्स का टाइम है जिसके अंदर आप इसको सॉल्व कर लीजिए। फिर मैं इसकी आंसर की बताता हूं आपको। ये अपना बेटा कैमरा ऑफ करें। ओके, कुछ लोगों ने डन कर लिया है। मैं जरा एक मिनट का और वेट कर लेता हूँ, फिर इसका आंसर आपसे शेयर करता हूँ। गुड, यस गुड, काफी लोगों ने कर लिया इसको। चलिए अब इसका आंसर को शेयर करते हैं, ठीक है। चलिए इसका आंसर शेयर करते हैं। 21 का आंसर जो है, आंसर मैं यहाँ वन बाय वन करूंगा तो मैं इसकी मार्किंग करूंगा। असल में 21 में ये है वो अल्काइल जिसका नाम सबसे पहले प्रीफिक्स में आएगा, इथाइल नाम है इसका।
और ये तीन कार्बन की पेरेंट चेन अल्कानोएट में तीन कार्बन को प्रोपेन से प्रोपानोएट कहेंगे। तो इसका नाम आपने लिखा होगा इथाइल प्रोपानोएट, इथाइल प्रोपानोएट। इसके बाद 22 को देखिएगा कि हमारे पास ऑक्सीजन से अटैच जो अल्काइल है वो एक कार्बन का मीथाइल है। तो पहला नाम मीथाइल लिखने के बाद ये तीन कार्बन की चेन बन जाएगी, ये कहलाएगा मिथाइल प्रोपानोएट। 22 क्या है? मिथाइल प्रोपानोएट। ये दो कार्बन इथाइल के ओपन कर दोगे ना तो एक स्ट्रेट चेन बन जाएगी तीन कार्बन की। ये कार्बन नंबर वन है और दो कार्बन इसके अंदर मौजूद है, तो मिथाइल प्रोपानोएट। इसके बाद 23 का अगर हम नेम देखते हैं तो ये लगा हुआ है इसके अंदर आइसोप्रोपाइल लगा हुआ है। ये यूनिट अगर ओपन करें तो क्या है ये? आइसोप्रोपाइल है। और टू कार्बन की चेन की वजह से पेरेंट चेन जो बनेगी ईस्टर की इथानोएट, क्या नाम है? आइसोप्रोपाइल का नाम पहले लिखोगे, उसके बाद इथानोएट। 24 में आप देखिए कि ये लगा हुआ है टर्शरी ब्यूटाइल, ये जो यूनिट लगा हुआ है ये क्या है? टर्शरी ब्यूटाइल। इसका नाम पहले लिखने के बाद फिर हम कहते हैं कि कितने कार्बन है? One two three four five, pentane से पेंटानोएट। 24 का नाम क्या है बताया मैंने? टर्शरी ब्यूटाइल पेंटानोएट। अगर आपको कोई सवाल है तो आप सवाल कर लीजिए। गुड बेटा, गुड, अच्छी बात है। हाँ यस, ये ब्यूटाइल भी हो सकता है उसका नाम। ओके बेटा, नॉमेनक्लेचर 21 का बता दें एक दफा दोबारा, तो 21 कौन सा है? 21 फर्स्ट वन है। इसको हम रब कर लेते हैं, इसका रिटर्न रब करते हैं। ये हमें स्ट्रक्चर दिया हुआ है। तो ईस्टर में सबसे पहले उस अल्काइल का नाम लिखा जाता है जो ऑक्सीजन से अटैच होता है। सी डबल ओ के ऑक्सीजन से अटैच जो है इसका नाम है इथाइल। और फिर ये हमारा कार्बन नंबर वन कार्बोनाइल वाला है, ये कार्बन नंबर टू है और ये कार्बन नंबर थ्री है। आज कुछ नए लोग ऐड हुए हैं, उनको शायद अंदाजा नहीं है कि कैमरा ऑफ रखते हैं। क्या नाम हो गया इसका? इथाइल का नाम पहले होगा और तीन कार्बन की चेन को प्रोपानोएट कहेंगे। तो क्या नाम हो गया इसका? इथाइल प्रोपानोएट। यस, ईस्टर के अंदर बेटा करते हैं।
ईस्टर में बेटा करते हैं, टर्शियरी ब्यूटाइल ये नाम यूज करते हैं। ईस्टर में बेटा करते हैं, ईस्टर के लिए हम ये करते हैं, ईस्टर में ये अल्काइल के जो नाम है ना, मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, ये आईयूपैक नेम ही है, लेकिन हम बाकी फैमिलीज के अंदर इनको एज अ प्रीफिक्स ले रहे होते हैं और इनका लोकेंट बता रहे होते हैं। ये सारे आईयूपैक नेम ही है। नहीं, हाइफन बेटा कहीं भी नहीं लगाना इसमें। 24 में सेकंड कार्बन पे ब्रांच है, सेकंड कार्बन बेटा कहाँ ब्रांच है 24 में? ये 24 है, 24 इसमें ये 5 कार्बन है, कहाँ ब्रांच है इसके अंदर? इस पूरे का नाम IUPAC name tertiary butyl is an IUPAC name. Alkyl में बेटा ब्रांच नहीं करेंगे हम, उसको पूरे को यूनिट का नाम देंगे इज अ टर्शियरी ब्यूटाइल। क्या नाम होगा इसका पूरे का? इस पूरे यूनिट को अल्काइल का नाम, क्या नाम देंगे इसको? अल्काइल। और अल्काइल ब्यूटाइल में चार किस्म के होते हैं और चारों आईयूपैक नेम हैं। नहीं बेटा, लोकेंट कहाँ होगा? लोकेंट पेरेंट चेन पे होगा। ये देखें, ये पेरेंट चेन, लोकेंट इसमें आएगा, इसमें लोकेंट आएगा, यहाँ लोकेंट, इसमें इस कार्बन वाली चेन के अंदर कोई भी लोकेट नहीं कर रहा है, कोई लोकेट नहीं कर रहा है। ये अल्काइल ऑक्सीजन से अटैच्ड है, ये ऑक्सीजन के अलावा कहीं और अटैच नहीं हो सकता है, इसलिए इस अल्काइल का लोकेंट नहीं डालना। लोकेंट कहाँ डालते हैं? जब ये अल्काइल इस चेन के किसी कार्बन पे लोकेट कर रहा हो, चेन पे तो लोकेट नहीं कर रहा है, इसलिए इसका लोकेंट कभी नहीं डालना, क्योंकि ये लोकेट ही नहीं कर रहा चेन के ऊपर। इस पूरे अल्काइल में चाहे कितने भी कार्बन हो, उनको एज अ अल्काइल नेम करते हैं हम। 28 के, अ, 24 के अल्काइल, इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन, ये यूँ है, अ, चेन स्टार्ट हो रही है, ये एक हमें नजर आ रहा है सी एच थ्री है, फिर सी एच टू है, फिर सी एच टू है, इसके बाद एक और सी एच टू है, फिर ये सी है, कार्बोनाइल सी डबल ओ है, इसके आगे ऑक्सीजन है और इसके आगे कार्बन जो है, कार्बन, इसके साथ तीन मिथाइल हैं, पहला मिथाइल, दूसरा मिथाइल और तीसरा मिथाइल। मैंने इसको ओपन कर दिया। अब इसमें कहीं पे भी कोई ब्रांचेस ब्रांचेस नहीं करनी, ये पूरा अल्काइल का नाम लिखना है हमें, क्योंकि ये जो अल्काइल मैंने अभी मार्क किया है, अगर आप देखिए तो ये इस पेरेंट चेन पे लोकेट नहीं कर रहा कि मैं इसकी कोई लोकेशन बताऊंगा। तो इस पूरे अल्काइल को क्या नाम देते हैं? टर्शरी ब्यूटाइल का नाम देते हैं, tertiary butyl. Tertiary butyl is also an IUPAC name. अगर ये चेन के ऊपर होता, अगर चेन के ऊपर होता तो फिर हम इसको ब्रांचेस में डिवाइड कर रहे होते नो, ये पूरा अल्काइल का नाम आएगा। क्या नाम है इसका? टर्शरी ब्यूटाइल। ईस्टर में हम इस अल्काइल को पूरा नाम देते हैं टर्शरी ब्यूटाइल।
अब ये टर्शियरी ब्यूटाइल हो गया। अब ये पेरेंट चेन के ऊपर कहीं पे भी कोई सब्स्टिट्यूएंट मौजूद नहीं है, तो इस पेरेंट चेन का पूरा नाम क्या होगा? Pentanoate. One two three four five pentanoate. Double bond given नहीं होगा बेटा, डबल बॉन्ड गिवन नहीं होगा, मल्टीपल फंक्शनल ग्रुप नहीं होंगे, सिर्फ ईस्टर के अंदर इतना ही हमें करना है। इसकी कॉम्प्लिकेशंस जो हैं उनकी हमें जरूरत नहीं है, बिला वजह हम अपने टॉपिक को, अ, एक्सटेंड या उसको कॉम्प्लिकेटेड ना करें। ओके, अल्फा बीटा कैसे यूज करना है? नो यूज कहीं नहीं करना अल्फा बीटा। आपके जितने भी स्ट्रक्चर हैं उसके अंदर इस पेरेंट चेन के ऊपर बेटा कोई भी सब्स्टिट्यूएंट नहीं होगा। अगर आएगा तो ये आपका अल्फा कार्बन है, ये आपका बीटा कार्बन है, ये होता है कॉमन नेमिंग के अंदर, ये आपका गैमा है और ये आपका सिग्मा है, ये कॉमन नेम के अंदर होता है। और आईयूपैक नेम के अंदर ये कार्बन नंबर वन है, ये कार्बन नंबर टू है, ये कार्बन नंबर थ्री है, ये कार्बन नंबर फोर है, ये कार्बन नंबर फाइव है। ठीक है बेटा, इसकी, अ, पेरेंट चेन के अंदर सब्स्टिट्यूएंट की हमारे सिलेबस में नहीं है, इसलिए मैं इसको एक्स्ट्रा नहीं करवा रहा हूँ। फर्ज करो इस कार्बन के ऊपर एक क्लोरो लगा दूं तो क्या नाम हो जाएगा इसका? ये पूरा टर्शियरी ब्यूटाइल अपनी जगह पे रहेगा, टर्शियरी ब्यूटाइल पहले लिखा जाएगा। टर्शियरी ब्यूटाइल के बाद अब इस चेन पे हम लिखेंगे थ्री क्लोरो पेंटानोएट। तो बेटा बिला वजह हम इसको एक्स्ट्रा नहीं करेंगे कि हम एक्स्ट्रा कर रहे हैं। अगर ये क्लोरो नहीं है बल्कि यहाँ OH लगा दो तो क्या नाम हो जाएगा? ये अपनी जगह अल्काइल का नाम तो वही रहेगा टर्शियरी ब्यूटाइल। अब क्या होगा? थ्री हाइड्रोक्सी पेंटानोएट। तो बिला वजह अपने होमवर्क को बढ़ाएं, काम को बढ़ाएं। अभी हमारे बहुत सी केमिस्ट्री है जो हमें करनी है, जितना हमारा सिलेबस है उतना करना है। थ्री हाइड्रोक्सी हो जाएगा, डबल बॉन्ड भी आ सकता है और बहुत सी पॉसिबिलिटीज हैं। तो बिला वजह हम टॉपिक को क्यों ऐसे एक्सटेंड करें जिसकी हमें नीड नहीं है। ओके, अब आते हैं हम अमाइंस के ऊपर। अमाइंस में जितना बुक में दिया हुआ है उतना ही समझना है, बिला वजह इसके अंदर भी हम एक्स्ट्रा ऐड करके टॉपिक को बढ़ाएंगे नहीं, जिसका हमारे एग्जाम से कोई ताल्लुक नहीं है, सवाल नहीं आना है, इसलिए हम इसको एक्सटेंड नहीं करेंगे। पास पेपर बेटा अब आप फिजिकली आ गए हैं ना, तो आपके नोट्स में पास पेपर 1992 से गिवन दिया हुआ है, अगर नोट्स खोल के देखें ना, तो इसलिए अब आप उसको पूरे को खुद करना है। बीच में से मैंने सिलेक्टिव करवाए हैं कुछ आपको फैमिलीज में, अब वो पूरा आपको खुद सॉल्व करना है, सिर्फ फिनोल नहीं करना है। जहां पे फिनोल आ गया ना, जहां पे इस तरह का रिंग बना हुआ और उसमें OH लग गया, क्योंकि एरोमेटिक मैंने नहीं करवाया आपको। एरोमेटिक मैं हमेशा चैप्टर नंबर 9 की थ्योरी में करवाता हूं। हमने एलिफेटिक किए, हमने चेन वाले किए हैं सारे।
तो इसका ईस्टर का अमाइंस आपको पास पेपर में नजर नहीं आएगा। अमाइंस क्यों डिस्कस कर रहे हैं? क्योंकि बुक में एक जगह लिखा हुआ है, इसलिए for the sake of knowledge हम इसको कर रहे हैं। अमाइंस चैप्टर नंबर सिक्स से बेटा लास्ट में होगा, पेज नंबर 122 होगा। मैं जरा बुक खुद भी देख लेता हूँ, एक मिनट। मैंने आपको कल, अ, जब मैसेज किया था उसमें मैं असाइन किया था होमवर्क कि आपको करके आना है। 121, यस, पेज नंबर 121 पे जो दिया हुआ है इसकी थ्योरी को पढ़ना है और इसको हम समझ रहे हैं कि अगर ये एग्जाम में आ गया, क्योंकि बुक में मौजूद है इसलिए हम इसको पढ़ रहे हैं। बहरहाल इसके अमाइंस के nomenclature ना इसकी थ्योरी है, ना इसकी प्रिपरेशन है, ना प्रॉपर्टीज हैं हमारे सिलेबस में, और ना इसका nomenclature as such exam में आता है। आइए अमाइंस के बारे में थोड़ा स्टडी करते हैं। अमाइंस क्या है? अमाइंस, ये इसकी पहले डेफिनेशन को कॉपी करें। What are amines, definition copy करें। Derivatives of ammonia, amines derive from ammonia, derivatives of ammonia in which hydrogen atoms are replaced by alkyl or aryl groups. <coughs> Alkyl ये होते हैं ना जो हमने एलिफेटिक में पढ़ा है, मिथाइल, इथाइल, प्रोपाइल, और एराइल में आपने फिनाइल पढ़ा होगा, फिनाइल सी सिक्स एच फाइव, ये एरोमेटिक से बना हुआ है aryl. What are amines? Derivatives of ammonia, derived from ammonia. Ammonia क्या होती है? NH3, ammonia ना, NH3, ये नाइट्रोजन है और इसके साथ तीन हाइड्रोजन के एटम है। इस अमोनिया का कोई भी एक हाइड्रोजन अगर अल्काइल से रिप्लेस कर दूं, CH3 से रिप्लेस कर दूं, तो ये अमाइन बन गया। H की जगह अगर अल्काइल लग गया तो क्या बन गया? अमाइन। तो डेफिनेशन समझ में आ गई आपको? Derivatives of ammonia in which hydrogen atoms are replaced by alkyl group. Derivatives of ammonia in which hydrogen atoms are replaced by alkyl groups. ये इनकी रिप्रेजेंटेशन है RNH2। अब मिसाल देखिए, ये हमें एक स्ट्रक्चर दिया हुआ है, इसका नेम क्या होगा? अमाइंस का nomenclature just like, uh, alkyl halide. देखो अगर मैं यूं लिखता हूं, it is similar to alkyl halide, R X similar. X की जगह NH2 लग गया तो ये क्या बन गया? अमाइन।
Yes, good. Common name methyl amine. Common name क्या होगा इसका? मिथाइल अमाइन। मिथाइल अमाइन, ठीक है। अगर NH2 की जगह Cl लग जाए तो मिथाइल क्लोराइड जैसे होता है ना, तो ये क्या है? मिथाइल अमाइन। और ये जो है एराइल लगा हुआ है, सी सिक्स एच फाइव को याद रखिएगा, C six H five is not a aliphatic है, आप इसकी चेन ओपन कर रहे हैं कि सिक्स कार्बन की चेन है, नो ऐसा नहीं है। सी सिक्स एच फाइव को याद रखिएगा, ये फिनाइल है, फिनाइल अमाइन। और अगर ये स्ट्रक्चर की फॉर्म में हो तो ये यूँ होगा कि ये हमारे पास रिंग है, इसमें ऑल्टरनेट डबल बॉन्ड्स हैं और इसमें एन एच टू लगा हुआ है। क्या नाम है इसका? फिनाइल अमाइन। मॉलिक्यूलर फार्मूला है सी सिक्स एच फाइव को फिनाइल कहते हैं, ये है फिनाइल अमाइन। ये तो डेफिनेशन हो गई। अब पहले क्लासिफिकेशन करेंगे हम, अमाइन कितने किस्म के होते हैं। अमोनिया में तीन हाइड्रोजन है ना, इसलिए हम कहते हैं अमाइन भी तीन किस्म के हैं। अगर अमोनिया का एक हाइड्रोजन, अमोनिया की एक हाइड्रोजन अगर अल्काइल से रिप्लेस होती है तो प्राइमरी होगा, दो हाइड्रोजन होती हैं तो सेकेंडरी होगा, तीनों हाइड्रोजन हो जाए तो वो टर्शियरी होगा। तो अमाइन तीन किस्म के हैं। First primary amines, definition copy कर लें। ये बेटा हम एक्स्ट्रा सिर्फ नॉलेज के लिए इसलिए पढ़ रहे हैं कि बुक में दिया हुआ है, अपने पास से नहीं पढ़ा रहा, बुक में दिया हुआ है इसलिए हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। Primary amines, if one hydrogen atom of ammonia is replaced by alkyl, अगर अमोनिया की एक हाइड्रोजन अल्काइल से रिप्लेस हो जाए तो वो प्राइमरी अमाइंस कहलाएगा। मिसाल के तौर पे मिथाइल अमाइन, ये जो सेकंड मैंने लिखा है ना मिथाइल अमाइन, तो अभी पहले भी मैंने एग्जांपल दी थी ना आपको। इस सेकंड वाले का नाम बताएँ क्या होगा। NH2, NH2 is amine और यहाँ पे अल्काइल मौजूद है अमोनिया में एक हाइड्रोजन की जगह, yes ethyl amine, yes good. क्या नाम होगा इसका? इथाइल अमाइन। ये बेटा कॉमन नेम है, कॉमन नेम। इस क्लासिफिकेशन को समझ लिया आप लोगों ने। अगर इस अमोनिया में अल्काइल के अंदर, सॉरी अमाइन की, अमोनिया की तीन हाइड्रोजन की जगह दो हाइड्रोजन में अल्काइल आ जाए, if two hydrogen atoms of ammonia replaced by alkyl group, secondary amine की डेफिनेशन लिखी है, if two hydrogen atom of ammonia are replaced by alkyl groups, general representation क्या होगी? ये होगी।
Ammonia is NH3, दो हाइड्रोजन में अल्काइल लगे तो एक एच रह गया एनएच। अब मिसाल तौर पे मैंने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, मुझे इसका नाम बताओ क्या होगा, इसका नेम क्या होगा। ये अमाइन है और इस अमाइन के अंदर कितने मिथाइल लगे हुए, दो मिथाइल लगे हुए हैं। Yes good, di methyl amine, yes good. देखो क्या करना है, डाई मिथाइल अमाइन, ये मिथाइल अलग है और ये मिथाइल अलग है, तो क्या नाम हो गया, di methyl amine. Good, di methyl amine. अब बेटा इसका नाम बताओ क्या होगा, ये भी सेकेंडरी अमाइन में आ रहा है ना, इसका नाम क्या होगा? गुड, यस। नहीं बेटा, पहला इथाइल का नाम आएगा और फिर मिथाइल का नाम आएगा। ऑलमोस्ट स्टूडेंट सही किया है, ethyl methyl amine, yes, ethyl methyl amine, ethyl methyl amine. अब मुझे बेटा, अ, डन का रिप्लाई करो, मैं अगली स्लाइड पे जाता हूँ। कॉपी कर लिया ना इसको, तो फिर मुझे आप रिप्लाई करिए, मैं आगे जाऊँगा। डन, ओके। चलें आप टर्शरी अमाइंस क्या होंगे? ऑल हाइड्रोजन एटम्स, थ्री तो नहीं कहेंगे, ऑल कह दें इसको, ज्यादा बेहतर होगा। If all hydrogen atoms of ammonia replaced by alkyl group, तीनों हाइड्रोजन के एटम अमोनिया के अगर उनकी जगह अल्काइल लग जाए तो ये टर्शरी अमाइन में आ जाएगा। तो टर्शरी अमाइन की रिप्रेजेंटेशन अगर करेंगे तो यूँ करेंगे कि अमोनिया की नाइट्रोजन में तीन हाइड्रोजन थे, वो तीनों रिप्लेस हो गए अल्काइल के साथ। ये तीनों अल्काइल सेम भी हो सकते हैं, दो सेम हो सकते हैं, ठीक है। अब एग्जाम्पल देखिए, मैंने एक स्ट्रक्चर ड्रॉ किया, मुझे बताओ इसका नाम क्या होगा। आप देखें नाइट्रोजन के साथ तीन मिथाइल लगे हुए हैं ना, इस नाइट्रोजन में हाइड्रोजन मौजूद नहीं है। Yes, tri methyl amine, good, सबने सही ना आंसर दिया मुझे, बिल्कुल गुड। ट्राई मिथाइल अमाइन का नाम होगा। अब बेटा एक और स्ट्रक्चर स्टूडेंट ड्रॉ किया मैंने, इसका मुझे नाम बताओ क्या होगा, इसका नेम देखें क्या होगा। गुड, यस गुड, ठीक है। देखें सब ऑलमोस्ट सही आंसर दे रहे हैं। क्या नाम है इसका? इथाइल डाई मिथाइल अमाइन। ये सारे कौन सा नेम बता रहे हैं आप मुझे? ये सारे आप मुझे कॉमन नेम बता रहे हैं, ठीक है, common name, common name ethyl dimethyl amine. सिर्फ हम nomenclature जो यहाँ समझेंगे वो प्राइमरी अमाइंस की समझेंगे। किसकी समझेंगे? प्राइमरी अमाइंस की। तो अब मैंने हेडिंग डाली है IUPAC naming of primary amines.
क्लासिफिकेशन तो हमें बताइए बुक के अंदर, लेकिन सेकेंडरी और टर्शरी की आईयूपैक नेमिंग हमारे सिलेबस में नहीं है, बुक में डिस्कस नहीं हुई, इसलिए हम भी इसको ड्रॉप करके सिर्फ प्राइमरी अमाइंस के nomenclature को डिस्कस करेंगे। अब पहले तो फॉर्मेट क्या होता है ना, कि जो आप आईयूपैक नेम बनाओगे अमाइन का वो क्या होगा, तो ये दो फॉर्मेट हैं। पेरेंट चेन का नाम लिखने के बाद एंड में पेरेंट चेन का नाम लिखने के बाद अल्केन की चेन होगी और उसमें सुफिक्स क्या ऐड कर देंगे अमाइन। पेरेंट चेन एक कार्बन की है तो मीथेन अमाइन हो जाएगा, दो कार्बन की है ईथेन अमाइन हो जाएगा। और सेकंड फॉर्मेट क्या है कि आप अमाइन को अमाइनो एज अ प्रीफिक्स लोगे, अगर सुफिक्स में लोगे तो अमाइन लिखोगे, प्रीफिक्स में लिखोगे तो अमाइनो लिखोगे, अमाइनो अल्केन। ये दो फॉर्मेट हैं। आइए एक नाम को देखते हैं, एक स्ट्रक्चर देखते हैं और फिर उस पर अप्लाई करते हैं। ये एक स्ट्रक्चर दिया हुआ है मुझे ना, मुझे इसका आईयूपैक नेम बताना है। ये प्राइमरी अमाइन क्यों है कि ये NH3 वाली नाइट्रोजन जो है ये एक हाइड्रोजन को रिप्लेस कर रही है, इस ऊपर एक अल्काइल लगा हुआ है। ये मेरी लॉन्गेस्ट चेन है फोर कार्बन्स की। अमाइनो, अमाइनो या अमाइन is a substituent. ये लेफ्ट कार्बन से नियरेस्ट है तो मैं नंबरिंग करूंगा लेफ्ट से one two three and four. अब मैं इसका आईयूपैक नेम लिखूंगा। तो फर्स्ट फॉर्मेट के अकॉर्डिंग जब नाम होगा तो क्या नाम होगा उसका, two butane amine. Butane four carbon, suffix में अमाइन, और अमाइन की लोकेशन क्या है, carbon number two. Two butane amine. ये भी नाम सही है आईयूपैक। देखें आईयूपैक नेम दो तरह से लिखा जा रहा है ना, और दूसरा नाम क्या है, फॉर्मेट का क्या है, टू अमाइनो ब्यूटेन। अगर टू अमाइनो ब्यूटेन जिन्होंने आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर दिया है, मतलब इसमें कोई गलती नहीं है कि आप क्या नाम दे रहे। टू ब्यूटेन अमाइन भी लिख सकते हो उसको और टू अमाइनो ब्यूटेन भी लिख सकते हैं। अगर इसको समझ लिया आपने, अब एक और स्ट्रक्चर मैं ड्रॉ किया, इसको आप ट्राई करो। आप, मैंने एक और स्ट्रक्चर यहाँ पे ड्रॉ किया है, इसको आप ट्राई करें जरा, या इसको भी यूज कर सकते हैं। अब मैंने एक और स्ट्रक्चर ड्रॉ किया है, इसको अगर आपने सही नाम कर दिया तो nomenclature हमारा एंड हो गया।
ये लिख सकते हैं आप, ब्यूटेन टू अमाइन भी लिख सकते हैं आप इसको। चलिए अब नेक्स्ट स्ट्रक्चर है, इसका नेम कर दीजिए तो मैं देखता हूँ कि आपकी nomenclature कितनी मुकम्मल हुई है। नहीं बेटा आपका, अ, आंसर जो है इसमें मिस्टेक है, जरा दोबारा ट्राई कीजिएगा, इसको देखिएगा कि इसका नेम क्या होगा। आप लोग ट्राई करें, मैं आपके आंसर देख रहा हूँ, उसके बाद मैं इसका सोल्यूशन करता हूँ। नहीं वानी बेटा, ओ एट नहीं होगा इसमें, ओ एट का मतलब ईस्टर होता है, इट्स नॉट एन ईस्टर। कुछ ना कुछ मिस्टेक सब कर रहे हैं जरा ना। ये भी मैंने एक एक्स्ट्रा डिफिकल्ट आपको करवा दिया ताकि आपका थोड़ा सा प्रैक्टिस हो जाए। ये सब कुछ लोग सही आंसर दे रहे हैं। नहीं बेटा, अ, ब्यूट्रिक एसिड जो है ना ये कॉमन नेम में आएगा, आईयूपैक नेम में नहीं आएगा। पेरेंट चेन जो आईयूपैक नेम में है बेटा वो अल्केन की होती है, तो ब्यूटेन से बनाना होगा अगर नाम बनाना है आपको। अब मैं इसका आईयूपैक नेम, अ, लिख रहा हूँ और समझा भी रहा हूँ, अब मुझे रिप्लाई कोई ना करे। इसका आईयूपैक नेम देखिए क्या होगा। सबसे पहले हम इसकी लॉन्गेस्ट चेन मार्क करते हैं कार्बन की, ये लॉन्गेस्ट चेन मार्क कर दी। अब इसके अंदर तीन फंक्शनल ग्रुप मौजूद हैं। C double O H is a carboxylic group, N H two is a amino group, double bond alkene का ग्रुप है। तो इसमें प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप कौन सा है? कार्बोक्सिलिक ग्रुप जो कार्बन नंबर वन है, ये कार्बन नंबर टू है, ये कार्बन नंबर थ्री है और ये कार्बन नंबर फोर है। पहले तो सबसे पहले नाम किसका आता है? सब्स्टिट्यूएंट के नेम आते हैं। सब्स्टिट्यूएंट कौन होते हैं? अल्काइल होते हैं, हैलोजन्स होते हैं और अमाइन होता है। ये तीनों कभी भी आ, क्या नाम है पेरेंट चेन के उसमें नहीं आते हैं, बल्कि ये प्रीफिक्स में आते हैं जब भी मल्टी फंक्शनल ग्रुप में होंगे, मल्टी फंक्शनल ग्रुप में जब भी होंगे। तब इसका नाम क्या होगा? Three amino, three amino two butene. अगर ये कार्बोक्सिल ग्रुप ना हो तो टू ब्यूटीन, बीटानोइक एसिड क्योंकि कार्बोक्सिल ग्रुप लगा हुआ है। Two is a locant of double bond. अगर ये डबल बॉन्ड निकाल दूं यहां से तो बीटानोइक एसिड हो जाएगा। तो टू बीटानोइक एसिड। अब अपने आंसर को सब चेक कर लें। हसनैन बेटा आपका आंसर बिल्कुल सही नहीं है। Two butene, two amine butane. आप देखें ब्यूट का लफ्ज आपने दो दफा नाम में यूज कर लिया।
अल्कीनाइल बेटा कोई भी चीज नहीं होगी, अल्कीनाइल, अल्कीनाइल नहीं होगा कभी भी, अल्कीनाइल नहीं होता है। चेन कार्बन एटम की होती है। इसमें कुछ ऐसे लोग भी आए मेरे ख्याल से जो, अ, आज नाजिल हुए हैं ना, इसलिए उनको कुछ अजीब अजीब सवाल भी है ना उनके। ओके, एक बार फिर मैं रिपीट कर देता हूँ इस वाले स्ट्रक्चर को। ये हमें स्ट्रक्चर दिया हुआ है, इसका हमें आईयूपैक नेम बताना है कि इसका आईयूपैक नेम क्या होगा इस स्ट्रक्चर का। सबसे पहला काम क्या होता है, पेरेंट चेन मार्क करते हैं। आप मेरी बात को सुनते रहें, जिन्होंने रेगुलर क्लास ली हुई है वो ये बात समझ रहे होंगे। अ, वरीशा मैं आपके सवाल को लेता हुआ इसमें जरूर बात करूँगा, ठीक है। ओके, सबसे पहला काम क्या होता है आईयूपैक नेम के अंदर, नेमिंग के अंदर, select the longest continuous chain of carbon atoms. Carbon atoms, तो कार्बन एटम्स जो नजर आ रहे हैं उनको आप सिलेक्ट कर रहे हैं सबसे पहले। ये कार्बन एटम्स जो हैं जो आपस में लिंक हुए हुए हैं इनको हमने मार्क कर लिया, मार्क कर लिया। अब इस कंपाउंड का प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, ये मैंने अल्कोहल के बाद आपको लिस्ट शो कर दी थी कि मल्टी फंक्शनल ग्रुप के अंदर आपको देखना है कि किसको प्रेफर करना है, तो आपने वो लिस्ट में से याद रखना है कि हम कार्बोक्सिलिक ग्रुप को डबल बॉन्ड और अमाइन पे प्रेफर करते हैं। रिएक्टिविटी के बेस पे हमने ऑर्डर बनाया हुआ है, तो हम कार्बोनाइल ग्रुप को डबल बॉन्ड पे और अमाइन पे प्रेफर करते हैं। अभी मुझे कोई रिप्लाई ना करे, क्या हो सकता है मैं समझा रहा हूँ, मेरी बात को सुने और अपने फिर आंसर खुद देख लीजिएगा। अब इसका आंसर क्या है हम उसको कर रहे हैं, ठीक है। इसका हमें नाम देना है। ये लॉन्गेस्ट चेन मार्क हो गई। प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, कार्बोक्सिलिक ग्रुप। ये हमने लिस्ट से याद रखना है कि हम किसको प्रेफर करते हैं, तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप को डबल बॉन्ड पे और अमाइन पे प्रेफर करते हैं। आवाज अगर बेटा कट रही होगी तो फिर इसमें प्रॉब्लम आपके नेट का कनेक्शन का होता है असल में। ओके, अब ये चेन मार्क करनी है कि हमें मार्क करना है कि इसमें कार्बन नंबर वन कौन सा है।
दोबारा ज्वाइन कर सकते हैं बेटा आप, अब्दुल फिर दोबारा ज्वाइन कर लो और रिकॉर्डिंग बिल्कुल सुन सकते हैं आप। अब मुझे कोई डिस्टर्ब ना करे, जरा रिप्लाई ना करे, ठीक है, जरा और सुने, मैं बात कर रहा हूँ। मैं अपनी बात को दोबारा कर लेता हूँ ताकि मैं तमाम सवाल जो है वो उसके अंदर आ जाएँगे। हमने पहले कहा कि इसकी लॉन्गेस्ट चेन मार्क करनी थी, तो चेन हमेशा कार्बन एटम की होती है, कार्बन एटम की चेन मार्क हो गई। अब ये कंपाउंड का प्रिंसिपल फंक्शनल ग्रुप कौन सा है? तो हम यहाँ देख रहे हैं कि अमाइन भी है और कार्बोक्सिलिक भी है। तो carboxylic C double O H is a carboxylic group, और ये हमेशा टर्मिनल होता है, ये कार्बन नंबर वन है हमेशा। हमने कार्बोक्सिलेशन में ये नॉर्मल पढ़ा हुआ है कि ये हमेशा कॉर्नर पे होगा, चेन यहीं स्टार्ट होती है, one two three and four carbon की चेन है। अब बताएँगे ये अमाइनो कहाँ लोकेट कर रहा है चेन के अंदर, कार्बन नंबर थ्री पे। तो पहले आप इसको लोकेट करते हैं, तो लिखेंगे थ्री हाइफन अमाइनो, अमाइनो क्या नाम हो गया, थ्री अमाइनो। अब इस चेन का नाम बताना, चेन का नाम। इस चेन के अंदर आपको याद होना चाहिए कार्बोक्सिल ग्रुप हमेशा टर्मिनल होगा, नंबर वन होगा। कार्बोक्सिल ग्रुप के जो है लेक्चर को अगर पढ़ा होगा, नोट डाउन किया होगा लेक्चर को, तो आप देख लीजिएगा कि हम इसको कभी लोकेट नहीं करते कि नंबर वन पे क्या लगा हुआ है। इस चेन के अंदर फोर कार्बन की चेन है, फोर कार्बन की चेन है। डबल बॉन्ड किस कार्बन के साथ मौजूद है, टू और थ्री के साथ मौजूद है। तो लोअर नंबर ऑफ कार्बन से हम बॉन्ड को रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये पेरेंट चेन जो है फोर कार्बन की है, तो हम कह रहे हैं इसमें कार्बन नंबर टू पे डबल बॉन्ड है, कितने कार्बन में से फोर, ब्यूट का वर्ड यूज करते हैं फोर कार्बन, ईन का वर्ड यूज करते हैं डबल बॉन्ड के लिए। ईन का लास्ट ई क्यों ड्रॉप कर दिया, क्योंकि यहाँ पे सेकेंडरी सफिक्स ऐड हो रहा है ओइक एसिड, ओइक एसिड। तो क्या नेम बन गया इसका, three amino two butanoic acid. ये टू जो है ये लोकेंट किसका है, डबल बॉन्ड के लिए है। तो अब ये नाम समझ लें, क्या नाम है, ब्यूट का मतलब है फोर कार्बन है। अगर मैं इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करने आऊँगा ना, अगर ये नाम लिखा हुआ है स्ट्रक्चर, ये नेम एक स्ट्रक्चरल नेम है, आपको कैसे मालूम होगा कि कार्बन कितने हैं? तो ब्यूट बता रहा है कार्बन कितने, फोर हैं, one two three four, but. इस ब्यूट के सेकंड कार्बन ने डबल बॉन्ड बनाया हुआ है, तो सेकंड कार्बन ने डबल बॉन्ड बना दिया। इस ब्यूट के थर्ड कार्बन पे NH2 लगा हुआ है, ये NH2 लगा दिया। ये सेकंड और थर्ड कहां से हो रहा है, इस टर्मिनल से हो रहा है, क्योंकि ये कार्बोक्सिलिक ग्रुप है। ये है three amino two butanoic acid. अब किसी का कोई क्यूरी है, कोई सवाल है, वो सवाल करें।
बिल्कुल नहीं हो सकता है ये, क्योंकि ब्यूटन, ब्यूटानोइक एसिड में आपने एन याद इस्तेमाल कर लिया ना, एन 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 नहीं हो सकता है, ये एन होगा या ईन होगा, तो ब्यूटेन होगा या ब्यूटीन होगा, तो ईन जो है ब्यूट के साथ होना चाहिए, ईन जो है ब्यूट के साथ होना चाहिए। हम कुछ भी नहीं ले सकते बेटा, कितने फंक्शनल ग्रुप ले सकते हैं हमारी मर्जी नहीं है कि हम सारे एक साथ डाल दें उसके अंदर, ये हमारी कोई मर्जी नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा दो फंक्शनल ग्रुप के आपके स्ट्रक्चर आते हैं मल्टी फंक्शनल ग्रुप के अंदर, दो। ठीक है, ये मतलब नहीं है मैं इसमें ओएच भी डाल दूं, इसमें एल्डिहाइड भी डाल दूं, इसमें कीटोन भी डाल दूं, इसमें मिथॉक्सी भी डाल दूं, ऐसा नहीं करना हमें। मैक्सिमम दो तीन बस, इससे ज्यादा नहीं। कॉमन नेम नहीं होगा, कॉमन नेम हर कंपाउंड का नहीं होता है, there is no common name. Common name specific name चंद कंपाउंड्स के हैं, इसलिए कोई कॉमन नेम नहीं होगा। थ्री अमाइनो टू ईन, बेटा ईन आपने ऋषभ, ईन आपने प्रीफिक्स में लेके कभी भी नहीं लेके जाएंगे। ईन जो है वो ब्यूट के साथ ही होगा हमेशा, नहीं हो सकता बेटा, आपने कहा हो सकता है, नो कभी नहीं हो सकता। ईन का जो ईन इज अ, बेटा देखो याद रखो कि ane, ene, yne is a primary suffix जो हमेशा नंबर ऑफ कार्बन के साथ लगेगा। डबल बॉन्ड आ गया तो एन का वर्ड ब्यूट में यूज नहीं कर सकते, ये ब्यूट है ना, ब्यूट, इसमें एन का वर्ड यूज नहीं कर सकते। ईन आ गया तो ईन यहीं आएगा हमेशा ब्यूट के साथ, ईन हमेशा यहीं आएगा। डबल बॉन्ड एक आ गया तो अब ये ब्यूट एन साथ में वर्ड यूज नहीं कर सकते। इस ब्यूट में ईन का लोकेशन क्या है, टू, तो ये टू ब्यूट ब्यूटिन। अब इसमें सेकेंडरी सफिक्स, ये देखिए ये कौन है, ये पेरेंट चेन है, कार्बन कितने हैं, ये कहलाता है प्राइमरी सफिक्स। सेकेंडरी सफिक्स क्या है, ओइक एसिड, इसलिए ये नाम यूं ही लिखा जाएगा two butanoic acid. Three amino होगा, टू ब्यूटानोइक एसिड होगा। और ऋषि आपको बात समझ में आ गई है?
वो एक अलग से नहीं लिख सकते, नहीं यहाँ नहीं लिख सकते हैं, जरूरत नहीं है, अलग से नहीं लिखते हैं, क्योंकि ये बात समझो ना, वो एक एसिड को बेटा लोकेंट की जरूरत नहीं है, आप अलग से क्यों लिखोगे इसको? अलग से तब लिखोगे जब इसकी लोकेशन बतानी होगी। ये ब्यूट के अंदर टर्मिनल है, कंफर्म है, तो ये साथ अटैच्ड है इसके, कभी भी अलग से नहीं लिख सकेंगे इसको, कभी भी अलग से नहीं लिखेंगे इसको। रेयान आप खुद नाम दो, फर्स्ट वाला फॉर्मेट कह रहे हो कि यूज करेंगे तो क्या नाम देंगे, बिल्कुल कर सकते हैं, नाम दें, क्या नाम होगा इसका? Oic acid is a secondary suffix. Oic acid is a suffix, is a secondary suffix. इसमें रियान बेहतर है कि आप वो अल्केन अमाइन ना करें, मतलब वो मुझे थोड़ा कंफ्यूज हो रहा है, वो यूज नहीं करें उसको ना, कि मल्टी फंक्शनल ग्रुप है इसलिए नहीं करें। अगर वो सिर्फ अमाइन होगा ना तो तब आप वो यूज कीजिएगा। मल्टी फंक्शनल ग्रुप के अंदर हमेशा इसको प्रीफिक्स में लेंगे, हम अमाइनो लेंगे। रेयान सुन ली मेरी बात आपने? हाँ, मल्टी फंक्शनल ग्रुप बेटा इसको हमेशा अमाइनो लिखेंगे, एज अ प्रीफिक्स लेंगे हम। ओके, अब हम आते हैं अमाइंस के कुछ और जो एरोमेटिक है ना, बस उनको जरा नाम, तीन स्ट्रक्चर है, जरा देख लीजिए कैसे होगा। अगर फिनाइल लगा हुआ है एक तो फिनाइल अमाइन है, दो लगे हुए हैं डाईफिनाइल अमाइन है, तीन लगे हुए हैं ट्राईफिनाइल अमाइन है। यस बेटा ये याद करना है, ठीक है। एक लगा हुआ है फिनाइल अमाइन, दो लगे हुए हैं डाईफिनाइल अमाइन, तीन लगे हुए हैं तो ट्राईफिनाइल अमाइन हो जाएगा। इनका कोई, अ, यहाँ कोई चेन मार्क नहीं करते, बस ये पूरा एक फिनाइल होता है जिसको, क्योंकि यहाँ पे चेन मार्क नहीं करते हम इसमें ना, क्योंकि ये रिंग है। चेन जो होती है वो एलिफेटिक में होती है। एक फिनाइल है तो फिनाइल अमाइन होगा, दो फिनाइल है तो डाईफिनाइल होगा, तीन फिनाइल है तो ट्राईफिनाइल अमाइन हो जाएगा। बस बेटा ये हमारा लास्ट टॉपिक था, ये nomenclature हमने मुकम्मल कर ली है। अब आपका इस nomenclature में कोई भी इशू है तो बेहतर ये है कि कल से हम फिजिकली मौजूद होंगे, इसलिए कल आप लोग फिजिकल क्लास में जब आओगे, क्लास के बाद जरूर डिस्कस करें, क्लास के बाद जरूर डिस्कस करें, लेकिन उसकी लिमिट ये है कि आपके रजिस्टर के अंदर ऑनलाइन का वर्क सारा मौजूद होगा।
ठीक है? ऑनलाइन का जो आ, ये देख लो बेटा, आप देखना चाह रहे थे। ऑनलाइन का लेक्चर मौजूद होगा तो फिर मैं आपके क्वेश्चन को आंसर करूँगा कि आपने प्रॉपर क्लासेस सब ली थी, ठीक है? अब ये बात सुनिए कि जो अहम बातें हैं उनमें से एक ये है कि कल क्लास कौन सी होगी। बी और डी सेक्शन के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी केमिस्ट्री है। बी और डी के सेक्शन के जो स्टूडेंट्स हैं उनकी कल केमिस्ट्री है। ए और सी वाले फिजिक्स के लिए आएँगे। डन? सबने सुन लिया इस बात को? बी और डी कल इंशाल्लाह हम केमिस्ट्री पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे केमिस्ट्री में? चैप्टर नंबर सेवन स्टार्ट करना है हमें। चैप्टर नंबर सेवन। और चैप्टर नंबर सेवन में क्या पढ़ना है? मैं पहले टॉपिक बता दूँ क्या पढ़ना क्या है, आपको मालूम होना चाहिए। हाइब्रिडाइजेशन क्या पढ़ना है हमने उसमें? राफे, आपने हैंड रेज किया हुआ है, आप क्वेश्चन कर दें बेटा ना, कोई सवाल है सवाल कर लें मुझसे। कल हमारा टॉपिक जो है वो हाइब्रिडाइजेशन sp3, sp2, sp, ये एक ऐसा सवाल है जो हर साल एग्जाम में आता है। ये मैं क्यों बता दूँ बेटा पीवीसी? आपका जो सवाल है इसका मकसद क्या है? प्रिपरेशन ऑफ पीवीसी बता दें बुक में, क्यों बता दें आपको बुक में? मैं पेज नंबर बता दूँ आपको क्या पूछना चाह रहे हैं हम इसमें। पॉलीविनाइल क्लोराइड हमने पढ़ा हुआ नहीं है, पॉलीविनाइल क्लोराइड हमने नहीं पढ़ा हुआ। PVC is a polyvinyl chloride, chapter number 11 में होगा। कहाँ होगा? चैप्टर नंबर 11 में पॉलीविनाइल क्लोराइड। यस, बेकलाइट भी है। ये बेटा क्लास में डिस्कस कर लेंगे। टेस्ट का सिलेबस क्या है ना, इंशाल्लाह क्लास में कल इंशाल्लाह मुलाकात तो होगी, तीन दिन हमारे क्लास में मौजूद है, आपको वहीं डिस्कस कर लेंगे ना। अब इसमें एक आ, क्या नाम है, नाम और अपने लिस्ट में याद कर लें, जैसे अल्काइल याद किए हो ना आप, एट और फिनाइल याद किया, एक और नाम याद कर लें, ये कहीं आएगा vinyl. Vinyl, draw the structure of vinyl. Vinyl का स्ट्रक्चर याद रखें, विनाइल क्या होता है? C H two double bond C H is called vinyl.
Vinyl is a common name. आपसे कहते हैं draw the structure of vinyl chloride. तो ये स्ट्रक्चर मैंने लिखा है ना, ये विनाइल है, इसको विनाइल कहते हैं। अगर मैं Cl लगा दूं तो ये हो जाएगा विनाइल क्लोराइड, और अगर मैं इसको OH कर दूं तो ये हो जाएगा विनाइल अल्कोहल। तो विनाइल को जरा इसको मैं रब कर दिया इसको ना, विनाइल को याद रखना है कि विनाइल कैसा होता है, किस स्ट्रक्चर को विनाइल कहते हैं। C H two double bond C H is called vinyl. बाकी इंशाल्लाह थ्योरी में हम बातें डिस्कस करेंगे। और कल की क्लास का जो टॉपिक मैंने अभी आपको, अ, बताया है, टॉपिक क्या है हमारी, हाइब्रिडाइजेशन। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, draw and explain the molecular orbital structure. Molecular orbital structure, ये हमें पढ़ना किस किस का है, मीथेन का पढ़ना है, ईथेन का पढ़ना है, ethene, ethyne and benzene. Chapter number 7 में इन सब के मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर हैं। मीथेन, ईथेन, ईथीन, इथाइन, इन चारों में से एक लाजमी सवाल आता है और बेंजीन अलग से इंपॉर्टेंट है, अलग से एग्जाम में आता है। तो मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल स्ट्रक्चर हम फर्स्ट ईयर में लास्ट में ये टॉपिक ड्रॉप कर चुके थे पैंडेमिक की वजह से, तो मैंने कहा था कि आप प्रॉब्लम नहीं है, इंशाल्लाह हम यहाँ पे उतना ही डिटेल में पढ़ेंगे जितना फर्स्ट ईयर पढ़ते हैं। तो इंशाल्लाह हम इस पे बात करेंगे कल की क्लास में केमिस्ट्री में, ठीक है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज।